हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज हम इंटरव्यू के दौरान पूछे जाने वाले एक सवाल के बारे में बात कर रहे हैं, जो कि सवाल, खैर आपने टाइटल तो पढ़ ही लिया होगा कि tell us about this gap in your employment, यानी कि आप ये जो बीच में से कुछ साल या कुछ महीने थे उन महीनों में आप काम क्यों नहीं कर रहे थे, इसके बारे में हमें बताइए। तो दोस्तों ये जो सवाल है वो कई लोगों को बहुत ही ज़्यादा तंग करता है, बहुत ज़्यादा लोग इससे डरते हैं, लोग दुआएं मांगते हैं कि बस इंटरव्यू में कोई भी सवाल आ जाए, बस ये सवाल ना आ जाए, इसका हमें सामना ना करना पड़े। लेकिन दुर्भाग्यवश ये जो सवाल है वो ज़रूर पूछा ही जाता है, क्योंकि क्लियरली दिख रहा है आपके सीवी में कि कुछ एक पीरियड के लिए आपने कोई काम नहीं किया है, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, तो उसके बारे में आपको पूछा ही पूछा जाएगा। तो उसको कैसे टैकल करना है, उसको जवाब कैसे देना है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं आप, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए-नए वीडियोस देख सकें। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको अलग-अलग प्रोफेशन में इंटरव्यू के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं ये जानना है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। मैंने अलग-अलग प्रोफेशन में इंटरव्यू के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं इन सभी विषयों के ऊपर वीडियो बना करके रखे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने पहले कहा कि लोग काफ़ी ज़्यादा इस सवाल से डरते हैं, मे बी वो लोग बहुत कुछ गलत नहीं कर रहे हैं, यानी कि मे बी उनको घर चलाना होता है, कुछ पारिवारिक जिम्मेदारियां होती हैं, या इसके अलावा आप कुछ सीख रहे होते हैं, कहीं पर वॉलंटियर कर रहे होते हैं, या सिंपली आपने कोई गैप लिया है, आप कुछ नई पढ़ाई कर रहे हैं, तो ऐसा कोई भी कारण हो सकता है। लेकिन लोग इससे बहुत ज़्यादा डरते हैं, उनको ऐसा लगता है कि अगर वो ऑनेस्टली अपना कारण बताएंगे तो जो इंटरव्यू लेने वाला आदमी है वो शायद आपको रिजेक्ट कर दे इंटरव्यू से। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता है, आपको जो है बस आंसर बिल्कुल कॉन्फिडेंटली करना चाहिए। तो इससे सामने वाले को ये पता चलता है कि भाई ये आदमी जो है वो बुज़दिल नहीं है, इसने जो भी डिसीजन लिया है ये खुद से लिया है और जो भी कोई चीज़ें की हैं वो सोच समझ करके की हैं, या इसकी जो भी कोई मजबूरी थी ये क्लियर कट बता रहा है, कुछ भी छुपाने की कोशिश नहीं कर रहा है। भले ही आपका रीज़न ये हो कि मुझे पारिवारिक जिम्मेदारियों की वजह से नौकरी छोड़नी पड़ी, या आप सिंपली ये भी कह सकते हैं कि मैं किसी मेडिटेशन कैंप के लिए गया था, या मैं कहीं दुनिया भर में घूम रहा था, जो भी कुछ है आप वहाँ पर खुल करके बताइए। लेकिन जो भी आप बताएंगे उसको एक सॉलिड रीज़न होना चाहिए कि क्यों आपने ऐसा किया है। अब इसका मतलब ये ज़रूर नहीं है कि जो भी कोई पर्सनल डिटेल्स हैं जो बताने में आप कंफर्टेबल नहीं है वो भी बता दीजिए, ऐसा वो बिल्कुल नहीं चाहते हैं। वो बस रीज़न जानना चाहते हैं कि इस बीच में आप क्यों नहीं थे। और बेसिकली उनका पूछने का पीछे का मकसद जो है वो इतना ही होता है कि कहीं आपने कोई इलीगल एक्टिविटी तो नहीं की है जिसकी वजह से आपको जॉब से निकाल दिया गया हो और फिर आपको कोई जॉब नहीं मिला और फिर आपको फाइनली यहाँ पर आपको कुछ दिखा और आपने यहाँ पर अप्लाई कर दिया, कहीं ऐसी केस तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बेसिकली वो जानना चाहते हैं। हो सकता है कि आप एक बेहतर जॉब की तलाश में रुके हुए हों, आप इंतज़ार कर रहे हों कि कोई अच्छा जॉब मेरे पास आए तो फिर मैं उसको अप्लाई कर दूंगा। तो ये अगर आपका रीज़न है तो आप वो भी बेशक बता दीजिए, उसके ऊपर से आपको ज़्यादा जज नहीं किया जाएगा, बशर्ते आप उसको जो है वो सॉलिड रीजनिंग से बैक करेंगे। अगर आप ऐसे ही कुछ कह देंगे कि नहीं आ, मुझे ऐसा लगा कि लाइफ में बहुत ज़्यादा बोर हो रहा है और मैंने बस छोड़ दिया, तो ऐसा आंसर नहीं चलेगा वहाँ पर, फिर आपकी जो इमेज है वो काफ़ी गलत जा सकती है। तो इसकी वजह से आपको अगर भले ही आप बोर भी हो गए हैं, चलिए आप बोर भी हो गए हैं, तो आप जवाब में ये कह सकते हैं कि शायद मैं अपने आप को एक्सप्लोर करना चाहता था, कुछ और स्किल्स जो हैं वो डिस्कवर करना चाहता था, मेरे कुछ और पैशंस को मैं डिस्कवर करना चाहता था, इसके बीच में कुछ नया सीखना चाहता था। इसकी वजह से मैंने बिल्कुल सोच समझ करके यहाँ पर ब्रेक लेने की ठानी थी और अब जो है वो मैं फिर से एक बार यहाँ पर नौकरी में आना चाहता हूँ और जो नए स्किल्स मैंने सीखे हैं उनका इस्तेमाल करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा पोटेंशियल के साथ काम करना चाहता हूँ। तो दोस्तों ये होता है एक पॉजिटिव रिप्लाई। हालांकि बात आपने वही की है कि मैं कुछ और करना चाहता था, मैं कुछ और चीज़ें एक्सप्लोर करना चाहता था, ज़िंदगी में कुछ मैं रंग भरना चाहता था, बहुत ज़्यादा बोरिंग हो गई थी, कह आप यही रहे हैं, लेकिन दूसरे तरीके से जो कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोफेशनल साउंड करता है। खैर अगर बात आती है आपके पारिवारिक जिम्मेदारियों की वजह से आपने छोड़ा है, फिर तो यहाँ पर घुमा फिरा कर कोई बात करने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि देखिए मजबूरियाँ किसी के ऊपर भी आ सकती हैं, ये कोई बता के आने वाली चीज़ तो है नहीं, मुसीबत किसी के ऊपर भी आ सकती है। तो इसको तो आपको प्राउडली ओन करना चाहिए कि भाई मेरे परिवार में कोई एक आध आदमी बीमार था, मैं उसकी सेवा कर रहा था, जिसकी वजह से मुझे नौकरी करना वहाँ पर मुमकिन नहीं हो पाया, लेकिन अब वो बिल्कुल ठीक है, मैंने उनकी पूरी जो है वो सहायता की है, मैंने उनकी पूरी केयर की है और अब मैं फिर से नौकरी में आना चाहता हूँ। तो सामने वाले को ये भी लगेगा कि ये आदमी बिल्कुल ब्रेव है, ये टूटा नहीं बिल्कुल भी, इसकी नौकरी छूट गई फिर भी ये फिर से उभर करके नौकरी करना चाहता है। तो इससे गया तो आपका अच्छा ही इंप्रेशन जाने वाला है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है वो आप इस सवाल को बिल्कुल ही आसानी से यहाँ पर जवाब दे सकते हैं। इसकी की, जैसे मैंने पहले कहा कि की एक ही है, बिल्कुल ऑनेस्टली जवाब दीजिए, कहीं भी हिचकिचाइएगा मत, और जो कह रहे हैं कॉन्फिडेंट के साथ कहिए, backed with a proper reason. तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।